तो डियर अब हम लोग यहां पे जो है फॉर्मलेशन इंजिनियरिंग में आगे बढ़ेंगे और जानेंगे कि फिल्ड मेथर्ड से कैसे डिटर्माइन करेंगे अल्टिमेट लोड केरिंग कैपसिटी तो तीन मेथर है पाइल लोड टेस्ट, स्टेंडर पेनिट्रेशन टेस् पाइल लोड टेस्ट यह जो टेस्ट है यह सेम है जो प्लेट लोड टेस्ट प्रोसेस किये जाते थे वही बट यहां पे प्लेट को रिप्लेस कर दिया जाता है पाइल से और लोड सेटलमेंट कर जो है वो ड्रॉग किया जाता है सेम जैसे उसमें ड्रॉग किये जाते थे उसी तरीके से इसमें भी आपका ड्रॉग किया जाता है, सारा प्रोसेस सेम है, बस जहाँ जहाँ प्लेट नमबर नजर आएगा, वहाँ वहाँ जो है क्या कर देना है, पाइल कर देना है, ठीक है? तो यहांपे सेफ लोड जो सेटेलमेंट और लोड का कर्व है, यह लूज सैंड और स्वाइल और एनसी स्वाइल के लिए इस तरीके का और dense sand, stiff soil और OCC के लिए इस तरीके का आएगा log-log scale पे loose sand और soil का इस तरीके का आपका settlement versus load का डाइग्राम आपका बनेगा तो safe load is equal to ultimate load by factor of safety IS code recommendation for safe load on pile pile पे जो safe load लगता है वो IS code recommendation कया जाता है IS code 201911 पे as per IS code safe load on the pile can be taken as as per IS code जो safe load होगा pile पे वो आपका होगा यहां पे पहला जो है आपका कि two-third of the ultimate load at which settlement attains a value of 12 mm जहां जिस डाटापे settlement जो है 12 mm होगा तो उस condition में two by three of ultimate जो है हमारा होगा दूसरा कि 50% of ultimate load होगे कब जब जो है 10% of diameter of pile को attain कर लेगा प्राप्त कर लेगा तब two-third of ultimate load होंगे कब जब net plastic settlement जो है और उस जो value है वो six mm को attain कर लेगा तब जो safe load है on pile group can be as हना जो pile group पे जो load है safe load होगा वो हो जागा two-third of final load at which settlement attains the value of 40 mm और हना final load at which total settlement is equal to 25 हना दोनों में से कोई एक रहेगा तो उस condition में जो है safe load हम लोग दोनों में से कोई एक तरीके से जो calculate कर सकते हैं जो भी इस में से minimum होगा उस value को जो हम लोग क्या करेंगे लेकर चलेंगे यहां पे जो है questions आपका दिया गया है कि find the safe load on pile pile पे जो है safe load calculate करना है if settlement reaches to 12 mm at ultimate load 4000 kN and 20 mm at 6000 नूटन डामेटर ऑफ पाइल जो है 200 mm दिया गया है तो आज पर फिर्स रिकमेंडेशन से फ्लोड इस उकल टू टू थार्ड ऑफ इनों का यूज किये और इन दोनों में से जो भी minimum होगा उसी को लेकर चलेंगे तो यहां पर minimum हमारा कितना आ रहा है यहां पर हमारा minimum जो है वह आ रहा है इजी है बस आपको एक वार कॉंसेप्ट क्लियर कर लोगे ना बस सारा चीजे जो है समझ में आ जाएगी उसके बाद आप बात करते हैं मेथड ऑफ इंस्टॉलेशन की तो मेथड ऑफ इंस्टॉलेशन में जो है displacement pile जो है वो driving pile होते है driving pile जो है दो तरीके का होता है precast और increaseded decía to vi Ik Age और एक का होता है uncblicist ठीग है यह मेथड ऑ५ इंस्टॉलेशन में हम लोग जो है और हम लंटिस्प्लेस्मेंट पाईल यह तो परणकोम चल रहाँ जर्थिन के बारो जा excitement पाईल में दो तरीक हो फिर sail और casing pile होता है इसमें भी hammer का use करके उसको अंडर ढखिलते हैं मतलब piling करते हैं और यह होल इसमें कर देते हैं कैसे तो screw की मदब से यह service हमारे methods हैं तो सबसे पहले one by one हम लोग discuss करते हैं कि driving pile जो है किसके लिए suitable होता है तो driving pile जो है ये suitable होता है loose granular soil के लिए because under the dynamic action of hammer the soil gets compacted हना soil क्या होता है compact होता है जब dynamic action होता है hammer का तल board pile जो है ये clay soil के लिए suitable होता है under dynamic action of hammer clay may get remolded हना clay जो है remold होगा so driving pile is not suitable for clay soil clay soil के लिए जो driving pile है वो हमारा suitable है नहीं होता है board cast in situ board cast in situ ये जो है form होते हैं by drilling then it is called board cast in situ the hole is filled with reinforced or concrete जो hole किया जाएगा उसको जो है क्या किया जाएगा reinforced या और concrete के साथ जो है क्या किया जाएगे fill किया जाएगे जो भी hole होंगे driving cast in situ if a hole is formed जब hole जो हो जाते हैं by driving metallic cell हना metallic cell या caging into ground हना caging डालते हैं या फिर metallic cell डालते हैं then it is called driving cast in situ pile तो उसको जो है driving cast in situ pile जो है कहा जाता है ऑके बात किया जाए driving cast in situ की तो दो तरीके का होता है caged और एक uncased caged जो है if during concreting the caging is left हना जो caging डाले थे उसको हटा लेते हैं in position and then it is called caged file तो उसको जो है caged file का जाता है uncased में क्या होता है कि हम लोग जो है जो भी हमारा caging use किये हैं concreting के time में उसको जो है बाहर नहीं gradually withdraw और lift the it is called uncased हना क्या करते हैं इसको इसमें lift मतलब रहने देते हैं caged वाला में uncased वाला में जो है धीरे धीरे हटाते हैं थोड़ा सा उल्टा मैंने बोल दिया caged में रहने देते हैं और uncased में जो है lift करते हैं या withdraw करते हैं धीरे धीरे जैसे जैसे concreting डालते हैं वैसे वैसे ultimate capacity of pile spt number के basis पे तो यहां पे जो है देखो qup is equal to a small qeb into area plus q a small qsf into area for driving or displacement pile के लिए qup is equal to 400 kilo newton चार सो गुने n into a b plus 2 n bar into a s for h pile यान नन displacement pile के लिए qup is equal to 400 into n into a b plus n bar into a s for board piles या non displacement pile के लिए qup is equal to 400 by 3 into n into a b plus n bar into a s यहां पे n जो है spt number को denote करता है below base of pile और n bar जो है आपका क्या बताता है average spt number को over the depth of pile पे कितना होगा वो बताता है यहां पे note point याद रखिएगा जो हमारा qsf है h pile का वो half होता है qsf of driving pile के ठीक है q eb of h pile जो है q eb of driving pile के equal होगा small q eb board pile का जो है one third of small q eb of driving pile होगा और small qsf जो है यह board pile का half of qsf of driving pile आपका होगा ultimate load capacity of pile using cpt number cpt number को use करते हुए तो q यह यहां पे जो है driving यह displacement pile के लिए क्या हो जाएगा q up is equal to q c a b plus q c bar by 2 into a s h pile यह non displacement pile के लिए q up is equal to a small q c into a b plus a small q c bar by 4 a s for board pile non displacement pile के लिए q up is equal to a small q c by 3 a b plus q c bar by 4 a s यहां पे जो है हमारा q c is equal to cone penetration resistance at below the base of pile और qs जो है यह average cone of penetration resistance होगा over the depth of pile के ठीक है तो यह जो है ध्यान रखना है q small q c जो है cone penetration resistance है base of pile पे यह base of pile के नीचे और q bar c is equal to जो है यह average cone of penetration resistance है over the depth of pile के तो डियर आज के लिए इतना ही रखते हैं ताकि आगे और वी topics हैं जिसके मैं आने वाले समय में आपको और वी discuss करूंगा फिलाल के लिए चैनल जो YouTube पे चैनल है हमारा उसको अगर आपने subscribe नहीं किया है तो कर लिजे जाकर ताकि आपको जो है और भी कई सारे update मिल सके तैंक्यू कर दो कर दो